Chapter wise series करने जा रहे हैं relation function class twelfth CBSE में जो 2020 में क्वेश्चन आए थे ना, वो क्वेश्चन करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चन CBSE 2020 में वन मार्क्स का आया था, ठीक है। ये आपकी NCERT का क्वेश्चन है, एक्सरसाइज 1.3 का, शायद से क्वेश्चन नंबर 13 है कि 14 है, देख लेना। अब क्वेश्चन सुनो क्या है। If f R to R be given by f of x equal to this 3 minus x cube whole raised to power 1 by 3, then find f of. हमें क्या फाइंड करना है? F of. तो देखो कैसे करेंगे। देखो f of x को हम लिख सकते हैं f f of x, है ना, ऐसा लिख सकते हैं ना। अब यहां पे f of x की वैल्यू डालो, f of x की वैल्यू ये दी है 3 minus x cube raise to power one by three. यहां तक समझ आ गई। अब इसके बाद देखो क्या करना है। अब मेरी बात ना ध्यान से सुनना। हमारे पास f of x दिया हुआ है 3 minus x cube whole raise to power one by three, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं f of 1 निकालो तो आप क्या करोगे, x की जगह यहां 1 रिप्लेस करोगे, है ना, यही करोगे ना। अगर मैं बोलूं f of 2 निकालो तो आप क्या करोगे, x की जगह 2 डालोगे यहां पे, है ना। अगर मैं बोलूं f of h निकालो तो आप क्या करोगे, x की जगह यहां h डालोगे, यही करोगे ना। अगर मैं आपको बोलूं f of 3 minus x cube की पावर वन बाई थ्री निकालो तो आप क्या करोगे, इस x की जगह ये वैल्यू रिप्लेस करोगे। नहीं समझे? देखो ना, जब मैंने आपको बोला 1 डालो तो आपने x की जगह 1 डाला, 2 2 रिप्लेस किया, h h replace किया। अब मैं बोल रहा हूं ये निकालो तो आपने क्या करना है, इस x की जगह ये पूरी वैल्यू रिप्लेस करनी है, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं 3 माइनस, फिर ये x की वैल्यू बाद में डालते हैं, पहले देखो मैं ये लिख रहा हूं cube whole raise to power one by three. समझ आया मैंने क्या किया, 3 लिखा, फिर माइनस लिखा, ब्रैकेट में क्यूब लिखा और वन बाई थ्री लिखा। और ये जो ब्रैकेट हमने रखी है इस x की जगह हमें ये पूरी वैल्यू रिप्लेस करनी है, ये वाली 3 minus x cube raise to power one by three. समझ आई ये बात? अब ये 3 और 3 कैंसिल, इसको साइड में कर लेना, ये रफ है। 3 माइनस, ये ब्रैकेट खोलोगे, minus three plus x cube whole raise to power one by three, ये 3 3 कैंसिल, तो ये आ गया एक्स क्यूब की पावर वन बाई थ्री, तो ये और ये कटेगा, आंसर कितना है एक्स, ठीक है। ये आया था 1 मार्क्स का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया था वो ये क्वेश्चन आया था, ये सीबीएसई में टू थाउजेंड, अ, 2020 में 2 मार्क्स का आया था। ये चैप्टर में 3 क्वेश्चन आए थे, ठीक है। एक आया था 1 मार्क्स का, एक आया था 2 मार्क्स का और एक आया था 4 मार्क्स का। अब 2 मार्क्स में देखो क्वेश्चन क्या आया था, check if the relation R on the set A 1 से लेकर 6 तक defined as R X Y such that Y is divisible by X, first है सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव चेक करना है। देखो क्वेश्चन क्या कहता है, ए हमारे पास दिया हुआ है 1 से लेकर 6 तक, तो हमें चेक करना है ये जो रिलेशन है ये सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, क्या ये सिमेट्रिक होगा या ट्रांजिटिव होगा, चेक करना है, ठीक है। ये कंफर्म नहीं है कि होगा, तो चेक करेंगे। पहले ये रिलेशन लिख रहा हूं, y is divisible by x। देखो ये जो आपको दो एलिमेंट्स लेने हैं ना, x और y, ये दोनों एलिमेंट्स आपको a से ही लेने हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्या होगा, देखो पहला लेते हैं हम 1 1, क्या 1 1 से डिविजिबल होगा? बिल्कुल होगा, है ना। ये ध्यान रखना, ये x है ये y है, ठीक है। अब दूसरा 1 2, 1 2 का मतलब हो गया two is, 2 is divisible by 1, तो क्या 2 1 से डिवाइड होता है? बिल्कुल होता है, क्योंकि 2 अपॉन 1 कर लो 2 ही आएगा, है ना। फिर 1 तो सबके साथ आएगा, 1 3 1 4, फिर 1 5 और 1 6, ठीक है। ये ध्यान रखना कि ये x है, ये x है, ये y है, और यहां लिखा है कि y is divisible by x। अब 2 के साथ पेयरिंग बनाओ, पहला 2 खुद के साथ डिवाइड होगा 2 2, अब 2 4 से भी डिवाइड होगा, है ना, 4 is divisible by 2, 4 upon 2, 2 ही होता है। फिर नेक्स्ट 2 6, इसी तरह अब 3 के साथ 3 3, फिर 3 6 के साथ भी डिवाइड होगा, फिर नेक्स्ट 4 4, 4 5 5 और 6 6, ठीक है। आप ये नहीं लिख सकते, अगर आप लिखोगे ना 4 और 2 तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये x है ये y है, तो y is divisible by x मतलब 2 is divisible by 4, तो वो थोड़ा डिवाइड होता है, 1 बाई 2 आता है, मतलब कंप्लीटली डिवाइड होना चाहिए, रिमाइंडर 0 आना चाहिए, इसका ये मतलब है। अब इसने क्या पूछा था, इज इट ट्रांजिटिव? नहीं, पहले सिमेट्रिक। क्या ये सिमेट्रिक है? देखो सिमेट्रिक होने के लिए क्या होना चाहिए, हर एक का उल्टा होना चाहिए। 1 1 का उल्टा 1 1 होगा, 1 2 का उल्टा 2 1, तो ढूंढो यहाँ पे 2 1 है, नहीं है, तो हम लिखेंगे R is not symmetric.
Because one two belongs to R but two one does not belongs to R. ठीक है, अब क्या ये ट्रांजिटिव है? ट्रांजिटिव के लिए कोई भी दो एलिमेंट उठाओ, जैसे हम मैं उठाता हूं, देखो हमें ऐसी ऑर्डरिंग पे पहले तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं ऐसे ढूंढूं कि नहीं हो, तो कोशिश करके देखते हैं। जैसे ये और ये लेते हैं, वन टू और टू टू, है ना। अब देखो पहले मैं आपको बता दूं ट्रांजिटिव के लिए क्या होना चाहिए, ए बी बी सी, अगर A B B C R में है तो ए सी आर में होना चाहिए, ठीक है। A B B C R में है तो ए सी आर में होना चाहिए। तो ये ए है, ये बी, ये बी, ये सी, तो क्या आना चाहिए, ए सी। ए सी देखो वन टू, वन टू है इसमें, बिल्कुल है। अभी तक ये ट्रांजिटिव है, लेकिन हर एक के लिए चेक करना, ये नहीं एक के लिए हो गया तो कि हाँ हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कोई चेक करो, जैसे ये देखो, ये लो, ये और ये पेयरिंग लेते हैं, थ्री फोर और फोर फोर, देखो ए बी बी सी, तो क्या आना चाहिए, ए सी। ए सी क्या होगा, थ्री फोर, थ्री फोर तो है इसमें, तो ये ट्रांजिटिव तो है। अब किसी के साथ भी, अब अकेला वन वन भी ले लोगे ना तो भी ये ट्रांजिटिव होगा। देखो मैं करके बताता हूँ, वन वन, एक और वन वन लिखो, ये ए बी, ये बी सी, क्या आना चाहिए, ए सी, ए क्या है वन वन, तब भी ये ट्रांजिटिव होगा। अभी तक तो मेरे को ट्रांजिटिव दिख रहा है, फिर भी एक बार अच्छे से चेक कर लो। हाँ वैसे तो है मेरे हिसाब से, है ना, हाँ हर एक के साथ बनेगा, थ्री फोर ये भी लेंगे, हाँ ठीक है। तो आर इज ट्रांजिटिव. आपने इसके लिए रीज़न क्या देना है, बिकॉज ए बी अगर आर में है, ए बी और बी सी दोनों आर में है, तो ए सी भी आर में होगा। तो ये हो गया हमारा टू मार्क्स का क्वेश्चन। अब लास्ट क्वेश्चन हम इस पे करेंगे जो रिलेशन फंक्शन में फोर मार्क्स का आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फोर मार्क्स का CBSE 2020 में आया था। ये क्वेश्चन ना एग्जाम्पल नंबर अगर आप एक्सरसाइज 1.1 की देखो ना, एग्जाम्पल नंबर फाइव, उसके जैसा मिलता जुलता है। वहां पता क्या दिया हुआ है, टू इज डिविजिबल बाय, शायद से मेरे ख्याल से यही है, two is divisible by A minus B. तो वैसा ही क्वेश्चन है ये। यहाँ क्या है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। Prove that the relation R on Z defined by R X Y, X minus Y is divisible by five is an equivalence relation. Equivalence relation क्या होता है? इक्विवेलेंस रिलेशन होता है रिफ्लेक्सिव होना चाहिए, सिमेट्रिक होना चाहिए और ट्रांजिटिव होना चाहिए, ये तीनों होने चाहिए। तो पहले हम प्रूफ करेंगे रिफ्लेक्सिव, फिर सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। अब देखो इसने प्रूफ करने के लिए बोला है तो ये कंफर्म है कि ये तीनों होंगे, ठीक है। जब प्रूफ बोला हो तो हंड्रेड परसेंट होगा रिफ्लेक्सिव।
देखो रिफ्लेक्सिव के लिए हमें क्या प्रूफ करना पड़ता है कि x x belongs to R होना चाहिए। ये चीज हमें रिफ्लेक्सिव के लिए प्रूफ करनी पड़ती है। तो लेट करते हैं, यहाँ पे कितने एलिमेंट्स है, एक एलिमेंट है, तो let x belongs to x कहाँ लेना है, जो सेट दिया होगा, सेट दिया हुआ है इंटीजर्स का z, ठीक है। अब हम क्या लिखेंगे, देखो यहाँ पे दोनों सेम है तो आपको यहाँ पे दोनों सेम करने हैं, x माइनस वाई की जगह x करना है क्योंकि दोनों सेम होते हैं। x माइनस एक्स कितना आएगा, x माइनस एक्स जीरो होता है, तो क्या जीरो फाइव से डिविजिबल होता है? बिल्कुल होता है। Zero is divisible by five, क्या मतलब हुआ इसका, मतलब जीरो अपॉन फाइव करोगे तो जीरो ही आएगा, है ना। तो हम कहेंगे x x belongs to R, R is reflexive, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ सिमेट्रिक। देखो सिमेट्रिक के लिए हमें क्या प्रूफ करना है, अगर एक्स एक्स नहीं नहीं अगर एक्स why are में है तो इसका उल्टा आर में होना चाहिए, समझे मेरी बात। सिमेट्री के लिए क्या प्रूफ करना है, अगर एक्स why are में है तो वाई एक्स आर में होना चाहिए। तो यहाँ पे कितने एलिमेंट्स है, दो एलिमेंट्स है, तो लेट कर लो, let x y belongs to set में लेंगे इंटीजर्स में। अब देखो ये चीज गिवन लेंगे और ये प्रूफ करेंगे, ठीक है। गिवन क्या ले रहे हैं, x y belongs to R, तो हम प्रूफ करेंगे वाई एक्स आर में होना चाहिए, ठीक है। तो देखो, देखो जब एक्स why are में है, डेफिनेशन क्या कहती है, x minus y is divisible by five, x minus y is divisible by five, ठीक है। अब हमें प्रूफ करना है कि वाई एक्स आर में होना चाहिए। वाई एक्स आर में कब होगा, जब वाई माइनस एक्स भी फाइव से डिविजिबल होगा, ठीक है। ये चीज हमें प्रूफ करनी पड़ेगी। तो क्या करो, इन दोनों में माइनस कॉमन निकालो, ये बनेगा y minus x is divisible by five, ठीक है। देखो अगर माइनस ट्वेंटी फाइव, क्या ये फाइव से डिविजिबल होता है? बिल्कुल होता है, फाइव से डिवाइड होता है ना। अगर मैं माइनस हटा दूं तो क्या ये फाइव से डिविजिबल होगा? तब भी होगा, है ना। अगर मैं इसका माइनस हटा दूं यहां से, तब भी ये y माइनस एक्स फाइव से डिविजिबल होगा, is divisible by five. इसका मतलब वाई एक्स भी आर में बिलोंग करेगा। तो ये हो गया हमारा symmetric, R is symmetric. Next हमें क्या बताना है, ट्रांजिटिव।
देखो ट्रांजिटिव के लिए हमें प्रूफ करना होता है अगर एक्स वाई आर में है एंड वाई जेड आर में है तो प्रूफ करो कि एक्स जेड भी आर में होना चाहिए। ठीक है, मतलब ये चीज हम गिवन लेंगे और ये प्रूफ करेंगे। तो यहां कितने एलिमेंट्स हैं, तीन एलिमेंट्स हैं। लेट एक्स वाई जेड, इसका ना जेड छोटा कर दो, ऐसे लिख दो, क्योंकि जेड जो है ना यहाँ पे ऑलरेडी पहले का है ना, यहाँ पे बिलोंग्स टू इंटीजर्स, तो थोड़ा फर्क रह जाएगा। ठीक है, अब ये चीज गिवन ले लो, therefore X Y belongs to R and Y Z belongs to R. देखो हम प्रूफ करेंगे एक्स जेड आर में होना चाहिए। ठीक है, अब डेफिनेशन क्या कहती है, अगर एक्स why are में है, अगर एक्स why are में है तो x minus y is divisible by five, इसका मतलब x minus y is divisible by five. ठीक है, अगर वाई जेड आर में है तो इसका मतलब वाई माइनस जेड भी फाइव से डिविजिबल होगा, इज डिविजिबल बाय फाइव। अब देखो हमें क्या प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है एक्स जेड आर में होना चाहिए। ये कब होगा, जब एक्स माइनस जेड, जेड को ऐसे लिखो, एक्स माइनस जेड भी फाइव से डिविजिबल होगा, है ना। ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। देखो अगर फाइव ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो रहा है और टेन, टेन नहीं कोई और नंबर लो, फाइव टेन या इसमें बड़ा नंबर ले लो, ऐसा करो फाइव फिफ्टी से डिविजिबल होता है, होता है ना, तो टेन भी फिफ्टी से डिविजिबल होता है, फाइव फिफ्टी से डिविजिबल होता है और टेन फिफ्टी से डिविजिबल होता है। तो मैं कह सकता हूं, नहीं नहीं यहाँ पे सिक्सटी करो, सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, हाँ एग्जाम्पल देनी है ना, अब एग्जाम्पल सेट करने में टाइम तो लगता ही है। वाई सिक्सटी से डिविजिबल होता है फाइव, तो टेन भी सिक्सटी से डिविजिबल होता है। तो अगर मैं इन दोनों का सम करूं फाइव प्लस टेन, ये भी सिक्सटी से डिविजिबल होगा, है ना। तो इसका मतलब अगर x minus five y five से डिवाइड हो रहा है और y minus z y five से डिवाइड हो रहा है, तो इन दोनों का सम भी फाइव से डिवाइड होगा। तो इसका मतलब x minus y plus y minus z is divisible by five. तो देखो ये y और y cancel हो जाएगा, तो पीछे क्या बचा, x minus z is divisible by five. यही प्रूफ करना था, x minus z is divisible by five, इसका मतलब x z, x z भी कहाँ बिलोंग करेगा, r को। X z belongs to R, तो r हो गया हमारा ट्रांजिटिव।
तो hence R is an equivalence relation. तो सात नंबर का पेपर में आया था ये, तो मैंने तीनों के तीनों क्वेश्चन 2020 के करा दिए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा ख़त्म।